अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome to my channel Hamare khane। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के shawarma. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमें चाहिए चिकन। इसको मैंने छोटे क्यूब्स में काट लिया है। हमें बोनलेस चिकन चाहिए shawarma के लिए, बहुत ही मज़े के बनते हैं। इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच नमक, या अपने हिसाब का भी ले सकते हैं, जो टेस्ट आपको पसंद है कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद इसमें जाएंगे चिली फ्लेक्स, जो इस रेसिपी की जान है। मैंने दो चम्मच लिए हैं। बारीक पिसी हुई लाल मिर्च ली है आधा चम्मच। गरम मसाला जाएगा इसमें आधा चम्मच। ये मैरिनेशन के लिए चीज़ें हैं। हमने इसे तकरीबन दो घंटे के लिए मैरिनेट करना है। टिक्का मसाला डाल दिया है दो चम्मच। अब इसमें जाएगा अदरक और लहसुन का पेस्ट, जो चिकन के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसको हम मैरिनेट कर, कर लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त shawarma बनते हैं और बहुत ही इजी रेसिपी है, आपने ज़रूर ट्राई करना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सोया सॉस। मैंने दो चम्मच डाले हैं। बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आता है सोया सॉस से। चिली सॉस मैं डालूँगी इसमें दो चम्मच। अगर आपके पास चिली सॉस मौजूद नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ना डालें। ये तो आपके टेस्ट का हिसाब है कि आप कैसा shawarma पसंद करते हैं। इससे थोड़ा सा स्पाइसी हो जाता है और मज़ा भी आता है। shawarma तो आपको पता है कि स्पाइसी ही अच्छे लगते हैं। इसके बाद इसमें जाएगा सिरका। सिरका मैंने दो चम्मच डाला है क्योंकि चिकन को अच्छे से गलाना है। अब हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि तमाम अज्जा जो हैं वो चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। मैरिनेट के लिए हम इसे रख देंगे। ये देखिए तमाम मसाले मैंने इसमें मिक्स कर लिए हैं। थोड़ा सा कलर फीका फीका आ रहा है। इसके लिए हमें क्या करना है मैं आपको अभी बताती हूँ। हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा आर्टिफिशियल हो जाएगा मगर बहुत ही प्यारा कलर आएगा। बिल्कुल एक चुटकी डालनी है हमने और इसको मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से। इससे हमारे चिकन का कलर खूबसूरत सा आ जाएगा। इस तरह अच्छी तरह से मिक्स करें। बहुत इजी shawarma है, आप एक दफ़ा घर में बनाएं तो इंशाल्लाह बार बार घर में ही बनाएंगे। अब हमने इसको रख देना है दो घंटे के लिए। दो घंटे के बाद हमने एक कढ़ाई में दो चम्मच कुकिंग ऑयल डाला। ज़्यादा गर्म नहीं करना। और इसमें हमने शामिल कर देना है मैरिनेट किया हुआ चिकन। ये देखिए चिकन ने मैरिनेशन के दौरान अपना पानी छोड़ दिया है। इसको हम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे।
अब हमने इसे ऑयल में पकाना है, अच्छी तरह से इसके पानी को खुश्क करना है। चम्मच हिलाते जाएं और इसे पकाते रहें। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट तक हम Chicken को ऑयल में पकाएंगे। चम्मच से इस तरह साथ ही साथ हमें हिलाते रहना है। देखिए कलर चेंज होना शुरू हो गया है। बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू आएगी इससे। कलर चेंज होता जाएगा। अब हम इसे एक बार हिलाकर ऊपर से ढक देंगे। जब हम इसे ढकेंगे तो ये अपना पानी छोड़ देगा और अंदर से कच्चापन भी इससे दूर हो जाएगा। एक ढक्कन दे देंगे इसके ऊपर और ढक देंगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए। फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्लेम नहीं करना, वरना इसका कच्चापन जो है वो रह जाएगा। एक बार ढक्कन उठाकर देखेंगे, ये देखिए पानी छोड़ दिया है Chicken ने अपना। दोबारा से ढकेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। ये देखिए अब ढक्कन उठाएंगे तो हमारा Chicken ड्राई हो चुका है। अब हमने करना क्या है, इसे स्मोकी फ्लेवर देना है। हमने कोयला जलाकर रेड कर लिया है। इसके ऊपर घी या ऑयल डाल देना है और फटाफट से इसके ऊपर ढक्कन दे देना है। लीजिए जी, स्मोकी फ्लेवर आ चुका है हमारे shawarma के Chicken में। बहुत ही ज़बरदस्त सा फ्लेवर आएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दूसरी साइड पे हम एक तवे पे थोड़ा सा घी लगाकर shawarma ब्रेड गरम कर लेंगे। इंशाल्लाह मैं जल्दी आपको shawarma ब्रेड घर में बनाने की recipe शेयर करूंगी। बहुत ही आसानी से बन जाती है। ये देखिए, ये कलर हमें चाहिए। चाहें तो आप shawarma को प्लेटर में सजा सकते हैं। ये देखिए, हमें रेड और वाइट सॉस से shawarma की तैयारी करनी है। रेड और वाइट वाइट sauce recipe भी मैं आपसे जल्द शेयर करूंगी। सलाद बना ली है हमने, खीरा लिया है, गाजर और बंद गोभी। आप चाहें तो प्याज भी ले सकते हैं। एक ब्रेड पे हम रेड सॉस लगाएंगे। अच्छी तरह से फैला लेना है। ये थोड़ा स्पाइसी हो जाता है इससे। आपने अपने हिसाब से लगाना है कि आप कितना स्पाइसी चाहते हैं। वाइट सॉस लगाएंगे। अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो आपने एक छोटा सा लाइक ज़रूर करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि मैं मज़े मज़े की recipe आपके साथ शेयर करती रहूँ। अब हम इस पे Chicken लगाएंगे और सलाद जो मैंने बारीक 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 काट ली थी वो लगाएंगे। ये देखिए, अगर आप प्याज पसंद करते हैं तो आप प्याज भी लगा सकते हैं। खीरा लगा दिया, बारीक कट करना है इसे।
थोड़ी सी गाजर ऐड करनी है। बहुत ही मज़े का है shawarma. आप एक दफ़ा घर में बनाएंगे, स्ट्रीट स्ट्रीट shawarma आप भूल जाएंगे, क्योंकि जो हम चीज़ घर में बना सकते हैं वो हमें मार्केट से नहीं मिल सकती। बहुत ही ज़बरदस्त और आला किस्म के shawarma है। एक बटर पेपर लेके उसमें हम इसे फोल्ड करते जाएंगे। लीजिए जी, हमारे shawarma तैयार हैं। अपना रखिएगा बहुत ही ख्याल। मिलते हैं अगली recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।